प्रजेक्ट पुरा हो जाने के बाद ही हम सब यह रहा मेरा विजिटिंग कार्ड एसी रूम में आराम से बैटकर सड़के और बिल्डिंग्स बनाने की बजाए जिस जगे पर हम केमिकल फैक्टरी बनाना चाहते थे तुम उस जगे पर किसानों की हालत सुधारने के लिए डैम बनाना चाहते हो मेरे अंदर जरा भी शराफत और सेंशीलता नहीं है अगर तुम मुझसे भीड़े तो तुम्हें मार पीट के हाउस्पिटल पहुँचाने के बारे में नहीं सोचूंगा सीधा तुम्हें यमलोग पहुँचा दूँगा थोड़ा बहुत दर लगा की नहीं लगा टेक केर लगा लगा द। हावडा, भी इसरा में जरियो अखले में और 3 तुम्हें पहाँ कौन है बे तो जिसे तुने कार्ड दिया उनका विजिटिंग कार्ड हो फड़ पर एक्ट को फडर क्रें को पुड़ी आ Lazio कार्ष भाष्ग कार्वशarी ऑडर स्व प्र्लाव Member कार्ड तर्ड सर्द प्रीं की उनका प्मृश्ट की खड़ उल कि वार ध। जब कोई किसी राज दर्बार में आकर राजा को धमका कर चला जाया है और राजा उसे इस बात की सजाना दे तो समझ जाना चाहिए कि राजा के राज्जी की रक्षा करने के लिए उस राजा का एक यूवराज भी हो सकता है तेरा बाप कोई हीरो है क्या? हर बेटे के लिए उसका पिता उसका हीरो होता है और हर बेटा अपने पिता के लिए हीरो होता है बेटे के लिए भी होता है मुझे तेरी आँखों में डर नज़र आ रहा है टेक केर इसके आने पर भगवाल खुद बैंट बजब जाएंगी वो बादलों पर लिखकर मेरी पोती को यह पर बिजली की तरह पुरे आस्मान में चपकेगा तुफान की तरह आस्मान चीर करा उना में उना तुबसे यचाएंग की तरह आस्मान चीर के तरह Ohh अ Gाँ! तरह में उना में चीर को यह ल करी तेरी की तरह है मेरी खुबसे उना में उना में बजलों में लिए अज़ाई पाई झाल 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 लेज्व और बचाो, और ने रिए को乾ो मेंदा पाले रिए पाधे प्रिहा आप दोन्होर को मेंदा से सदीत कुल काया प्रिए किन दोन्ह न बाधे खुल साव मेंदा रिए किन दोने अर Confederateと है सब्सक्राइब करना पड़ेगा चलो ठाओ से बात तो सही है कहां से आये हो बेटा तुम बेंगलूरू से चाचा तुम शहर वाले हो फिर भी हमारे गाओं के लड़कों से अच्छा काम कैसे कर लेते हो चाचा पेड़ चाहे कितना भी लंबा क्यों ना हो जड़े जमीन में ही होती है हम दुनिया में भले ही कहीं भी रहें जड़ तो ये मिट्टी ही है न मिट्टी से प्यार करना मैंने अपने दादा से सीखा इंसानों से प्यार करना मैंने अपने पापा से सीखा और ये सारा काम अच्छे से करना मैंने आप जैसे बड़ों से ही सीखाय चाचा बहुत अच्छे संसकार हैं बेटा, हमारी मदद के लिए शुक्रिया पूरी दुनिया में आप जहां भी देखो, हर जगह मतलबी लोग ही मिलते हैं पर आप जैसे किसान जो पूरी जिंदगी लोगों की सेवा करने में निकाल देते हैं आपके हाथ धरती माँ को नमन करने के लिए ही उठने चाहिए आप मुझे बस आशिरवाद दीजिये चाचा, वही मेरे लिए काफी है हमारा आशिरवाद दुभारे साथ है अरे दूल आगया दूल आगया पेंट बजो और पेंट मिले जटी नमस्ते है बेल काड़ी तो बड़ी अच्छी चलाते हो और तुम हैंसम भी बहुत हो थांक यू अलाइक यू आटिट्यूड देखो वो कितना हैंड समय दादी हलो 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 हाई आरे हाँ हाई अंकल ये क्या हाई अंटी हाई तुम अकेरे आये हो रापाज जी कहां है यहीं तो है आरे वो रहा देखो ना मेरे पती को बिलकुल राज कुमार लग रहा है अपनी बंदी के सामने हीरो गिरी दिखा रहा है क्या अरे क्या हीरो गिरी दिखाऊंगा मैं और तुने मुझे आते हुए रास्ते में गाड़ी से धक्का दे दिया मैं चिला तरा कि रुख जा रुख जा रुख जा लेकिन तुने सुना ही नहीं देख मुझे कितनी चोट लगी है यार मैं क्या करूँ सैसुर जी आप भी देखिए जब गिरा तो इतनी जोर से बत्तक लगा मुझे आप भी देखिए यहां पर चोट लगी है देखिए बापा कितनी चोट लगी है अंकल कम सखम आप तो देख लीजिया ना इससे तो मेरी सॉली मिज़त की धच्छी ओड़ा दी पथा नहीं कब सुच्रेगा मैं मैं चलिए आप अंदर चलिए कि आकर मुझे बाम लगा दे आप अंदर तो चलिए बिजवाता हूँ क्या हाल होगा ना चाहिट पूछी न काफी पूछी मैं तुछे नहीं पूछ रहा है समझ गया आगे बलो आर्या नाम तो सुना होगा ना बहुत सी लड़कियों ने दिल पे मेरे नाम का का टाटू बनाया या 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 पर तुमने अपना नाम नहीं बताया सरसूंका मैंने किसी को बोलते हुए सुना था कि मैं बिल्कुल पंद जैसे दिख्यों जैसे कुछ ऐसा गाओं की लड़का इतनी आसानी से नहीं बढ़ती है बस हाँ अगर इस लड़की का बैंड नहीं बजाया तो मेरा नाम भी आर्या नहीं ओके बोस एई बहुत क्यूंचो पीछे से फटी हुई सारी है लेकिन अच्छी लग रही है तू क्यूं तिकली बना हुआ है अगर तू किसी हांसम लड़की से शादी करोगी ना तो जब देखो वो दूसरी लड़कियों को देखेगा और हम लोगों को उसके पीछे CID बनकर घुमना पड़ेगा अगर किसी चीचाक लड़के से शादी करते हैं तो उसकी रानी बनकर रहेंगे और वो हमारे आगे पीछे जोरू का गुलाम बनकर घुमेंगे अरे वो देख तेरा होने माला पती किसी और के नेटवरक को फोलो कर रहा है अना कि अने कुछ लड़कियां पॉप सांग की तरह होती है जिने हम सुनकर भूर जाते हैं कुछ लड़कियां सुनते सुनते भूर जाते हैं लेकिन आपको तो हम कभी दृर скорее की तरह how पर याद हमेशा कि बहूत कर रहा है उससे जो है गोलो ऐ लॉक से बोला न में है कर दो अरद कि नां नहीं बता तुमने नाम नहीं बता तुमने क्यों बता हो मैं चांगे कि अदिक मैव 株ामित बता है कि एक डुश तो शादी नहीं करेगा है अगर नहीं बताया तो मैं शादी नहीं करूँगा है मुझे क्या लेना तुम शादी करो या ना करो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता समझे आया बड़ा अरे भाई उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है भाई भाई मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है तुने मुझे क्यों अपने बीच में फसा कर रखा है सीधा जाकर खुदी बात कर लेना देख यार तू पूछेगा तो कोई कुछ नहीं कहेगा क्योंकि तुम दूला है मैं पूछूँगा तो जूते पड़ेंगे यार सही बुला हां अगर नैना को यह बात पता चली तो वह खुश हो जाएगी शीव अप्रिशियेट मी करें कर दो जो आी दो हो गचरे सहनल को कर दो कर दो कर दो कर दो कि आपने कि नपने कि लुटे लाओ में हुट थूर लुटेश। लुट लुटो आपको गाउं घुमना था मैं जा रहा हूँ चलना है क्या हाँ चलते हैं यहाँ डाल नहीं गलने वाली चलो आँ चलिए उपर की पाड़ी से देखेंगे तो हमारा गाउं बहुत ही सब्सक्राइब तो सारे लोगों का ध्यान किस पर होना चाहिए तुछ पर ही होना चाहिए तो तू सल्मान खन की तरह डोले शोली दिखा कर क्यों गूम रहा है ऐसे तो सब्सक्राइब तेरी तरफ देखेंगे ना मेरी तरफ कौन देखेंगा बता आइपिल लूज मैं अटेंशन यू नो कॉम्पेटिशन स्यादा होगी तो ही लोग तेरी क अगर शादी से पहले तुने अपनी ताकत नहीं दिखाई तो शादी के बाद तेरी बीवी कंट्रोल में रखेंगी तुषी आच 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 तुने मेरी आँखेंगे खोल दी अब तू देखता जा बस अब से मैं सिर्फ अंडर्वेर पैंक रही है तो लग जा काम पे तू अच्छा प्राशक प्राशक मेरी और शादी प्राशक आच अच्छा प्राविज एख़ता बेवकूफ जारे जा करे तहां के कपड़े पहने पहँड़े एगी अपनी पल्स चेक करने की अ मारे पल्स आपको समझ में यहे रहने है ना भी एपूर्शक तुसरी एट सब्ही वाओ, यू लाइक इट, यस अफ़ कोर्स, गना जच इट, प्लीज, कुल, इस साइड, अमेजिंग, कैसे बनाए, डेली, 200, पुश अप्स, 100, बाइस और अब मैं थाइज पर काम करने वाला हूँ, तो नाइस, थाइज न, बहुत नॉटी हो, मुझे बाद में मिलना, अकेले क्यों, एक्सरसाइज सिखाने के लिए, नौचे, है, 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 बेबे, लेट्स, डू, पुश अप्स, मुझे बाद में मिलना, कुराटे कुंफू सब एक ही बार में सिखा दूँगी, ओके, भूके बस कहीं का, चलो, भूके बस, पर मैंने क्या किया, मैं यहाँ पर आपको अपना गाउं दिखाने के लिए ले आए था, लेकिन आप तो ट्रेकर चलाते-चलाते-चलाते इतनी दूर निकला है साथ, इतना गुशूरत गाउं है, रुको, रुको, वहाँ, डाडू, एएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए आइएएए यह रंगादादा एक किसान है, लेकिन बात क्या है? हम किसानों को तो इसी तरह मरना है दो इसी तरह? ये क्या क्या है रहो तुम लोग हम खेतों के लिए लोन लेते हैं तीन सालों से ना तो बारिश वी और ना ही भसल बैंक वाले एक के बाद एक नोटिस में नोटिस भेजते जा रहे हैं और शर्म के बारे हर किसान को मजबूर ये फैसला करना पड़ता उसे आद्मत ये करनी पड़ती है मरना हर चीज का हाल नहीं है दोस्त कोई हाल सोचना होगा मेरे पास कुछ पैसे हैं ये लीजे दादा जी ये रखिए मैं आपका सारा कर्श चुका दूगा रहने दिया बैटा अरे आप रख लीजे दादा जी अरे भाईया आप इस साल तो इनका कर्श चुका देंगे लेक पास कि इस परेशानी का कोई और हल तो पानी हुआ है जब हमें बारिश के पारी से फर्क नहीं पड़ेगा जब इन खेतों में नदी का पानी आ जाएगा हमारी परेशानी मिले तो हम साल में दो को बार फसल उगा सकते हैं तो फेर हमें लोग लेने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी किसान सारा कर्ज अपनी कमाई से चुका देंगे वाँ भरवान ए चल उठा उठी यह रंगा दादा आप किस्मत वाले हैं जो भाईया ने आपकी जान बचा ली बहिए यह आपके पैसे चलते हैं बहिए और पर किया हो यह तुम्हें साडी पेंते हुए देख रहे थे तुम परदा बंद करके साडी नहीं पहन सकती थी बिल्कुल सही आ ढकन खुला रहेगा तो बिल्ली की क्या गलती है बेशरम कहीं के बेशरमी की सारी हदिर मार करते हैं रुज़र बाद में वो क्यों बदमाश बड़े भोले बन रहे हो चारा भोला बेबी मैं क्या भी भोला बन रहा था बार्द में मिलना मुझे चलो रहे तुमसे भी बाद में चक्कर क्या है कुछ समझ में नहीं आरहा है पर टाइम तो बताएं यह नहीं भाईया हां बोलो खाना तयार है अब याया विडेवर है गोला टाइम एपड़े कहा खाना ओशार बड़ा में अच्छी बड़ा है पिर।र आई प्रमाश यह को डिख मत्माश थी नहीं प्रट सुछ आइन हो जो गया है अप आप है अप्र अच्छी लिए उग को दूटाए है नहीं होगाएं तो ये वाली देख सु यह बस को ओठे करना आसान है इस औरोट को ओठे करना आसान नहीं है वाहा हाथ में ताजे लड़ू और खुद बासी लड़ू क्या बोला बासी लड़ू और क्या गीता लड़ू खाएगी तुझे भी तुभी खाले ये ले तुझे भी शसानी शसानी यह उन्हें झाले हम हुल्पूशी मैं गुल्पूशन. ए Shellhouseкими आपने एक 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 ए सावा ए Κалось वाँ. कबसे मेरे तिल को घूरी जा रहा है तीन बार उसे मेरा तिल देखा जैसे को तैसा क्या मतलब? हम भी उसे छुपका नहाते हुए देखें क्या? तू, शर्म हाया है या नहीं? लड़का इतना हैंसम है इसलिए मैंने बोला ठीक है तो भी बोल, करना क्या है? अपनी लड़कों से कहेंगे उसे अच्छा सबर सिखा हजार रुपए लगेंगे? ठीक है भगरा कौन है? आर्या मुश्किल है क्यो? भूल जाओ आर्या को उससे पंगा लिया तो हमारी बेंड बजा देगा? जाने दो, करते तो पांच अजार रुपए लेती पांच अजार? आपने मेरी बेहन की आद दिला दी जो मेले में गुम हो गए थी मैं ये काम करूंगा चाहे मुझे जान की बाजी लगानी पड़े ये एक भाई की शबत है तू भी शबत ले? यहां सो रहा है, अभी मजा आएगा तू इस वक्त यहां क्या कर रहा है? ब्रो मुझे मेरे कमरे में नीन नहीं आ रही थी मैं यहां तेरे पास सो जाओं क्या? नहीं नहीं, तू मेरे साथ नहीं सो सकता है पूरी रात यहां आमां टांगे मारते फिरता है ठीक है तुई यहां सोचा मैं तेरे कम्रे में जाके सोता हूँ ठांक्स यार आजा मेरे साथ सोचा भाई चुपकर सोचा वह देख जिसका मुटा का वाय ना वही है जाओ ठीक है तम जाओ जाओ कहीं मरना जारे किसने मारा मुझा बहुत मारा मंझा पर हुए जल्दी बता हूँ क्या हुआ हुआ हमने उसे बहुत मारा तुम्हें मारा हुसे इस कि मारा महीं तोड़कर आगा है नाचो नाचो वैसे मैं उससे डल क्यों रही थी लगता है इनोंने उसे मारा नहीं एक काम दिया था वह भी मन लगा कर नहीं किया यह वी सरकारी काम है जो मन लगा कर नहीं है तो देखने वाली की इसने तो इस बार गलती नहीं होनी चाहिए तो यहाँ है यह भाई भाई अभी तो फिर से आ गया थोड़ा उदर हो जा मैं यहीं सो जाओंगा मुझे अकले सोने में डब है प्लीज भाई ठीक है सोजा दुबारा वामत आना हुआ है तो भी यहीं सोजा ना अचे रहने दें ना किला ही सोजाओंगा क्या सिर्दार देयार कि वह देख वहां सो रहा है वो ठीक है आप चाहिए अगर हिमाद है तो मुझे सामने आकर बारू ना अगर मुझे गुशा गया ना तो मैं बहुत रहूंगा तीन दिन तक नहीं उठेगा आपो क्या क्या रहे हो दो भी कितरा दो दिया उसे अपने मुझे भी जल्दी करो ना यह क्या था वो तो सही सलामत घूम रहा है जायो पार, पर फिर से गल्दी कर्सी दोगी जाओ उसे मेरे सामने जाकर मारो, जाओ जब सब्सक्राइब आज़ आज़ जब आज़ पंट्राइब चला छला चला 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 चलाल आज़ पता नहीं क्या खाता है तूमनों यहां क्या कर रहा है उआज गोर खार खार यह तो ताल में कुछ काला लग रहा है दाल काली नहीं है सर माग अस्टाम स्पेशल डूटी परो मैं भी मैं भी यह मुझे दो चलो निकलो पर क्यों सर अब निकलो स्पेशल ड्यूटी कहां सीखा तुमने महंदी लगा ना आची है ना सूपर गीता कम हीर आओ आओ सिट डाओ सिट डाओ क्या हो अधादी कितनी अच्छी लगाई है ने इस तो ने दी तू भी लगवाले ने रुक लगवाले में दी लगाओ इसे अरे लगाओ यह दी क्यों ने रहा है दी क्यों ने रहा है क्या अभी भी नहीं दिखा यह वो फैन बंग करना सीदी हवा आरे है महंदी खराब हो रही है बंग करना सीदी है हुआ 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 है आज का दिन आज के दिन का कब से दजार था मुझे आज आया है तो तकलीफ हो रहे है हलो हलो क्या है ये सब अंकल बेटी की शादी आपने खुशी-खुशी कर दी और अब आप लोग बच्चों की तरह रोते जा रहे हैं मैंने इसे अपने हाथों से बाला है और अब ये मुझे छोड़ कर जा रही है तो दुख तो होगा न ऐसे कैसे विदा कर दूँ क्या अंकल आंटी भी तो अपना घर छोड़ के आई थी आपकी ममी भी तो घर छोड़ के आई थी न ये मत सोचिए कि आपकी बेटी दूर जा रही है तो आपका रिष्टा तूट जाएगा ये सिर्फ इस घर से दूर जा रही है आप लोगों के दिल से नहीं पती के घर में चावल के बरतन को गिरा कर अंदर जाते हुए हर लड़की के मन में एक अजीब सा डर होता है अंकल और इसलिए मुझे लगता है माबाप को उसके अंदर एक आत्म विश्वास भर के देजना चाहिए उसे आशिरवाद देना चाहिए कि वो जिस घर में जा रही है वहां हस्ते हस्ते चली जाए बल्कि उन्हें उसे ये समझाना चाहिए कि सहनशीलता सबसे बड़ा गुन है आपकी हिम्मत उसके लिए सबसे बड़ा तौफा होगी आपका आशिरवाद ही इसके परिवार में सुख लाएगा हमेशा खुश रहना मेरी बच्ची सुपब बिल्कुल सही कहा तुमने बेटा भले ही तुम हमसे उम्र में छोटे हो पर तुम्हारी बातों ने हमारे दिल को जीत लिया शब्दी नहीं बचे ये ऐसा पल होता है जब शादी का घर एकदम कुमसम सा हो जाता है पर तुमने हम जैसे माता पिता को आज हमारी जिम्मेदारियों का एहसास करा दिया है मुझे गर्व है तुम्हारे माता पिता पर जिन होने तुम्हें ऐसे संसकार दिये तुम कहां से हो बेटा मेंगलूरू सर ये रहा मेरा कार्ट ओ, NK Constructions सुना है मैंने हमेश को शो भाया जी, जब से आप गाउं गए हैं, तब से सहाब को देखिए न पी ही रहे हैं एई, आर्या पहले तुमने कभी नहीं पी, फिर आप क्यों पी रहे हो देखिए डाड, मैंने आपको पॉमिशन दी थी सिर्फ एक पैक पीने की आपको कहा था लाइट ड्रिंकिंग करना तो आप टाइट होके बैठ गया हैं वो, तुम घर पर नहीं थे, तो मैं अखेला पड़ गया था, इसलिए पेक पर पेक पीता चला गया ठीक है, लोने पिऊंगा I love you, बेटा I love you, मैसा तुम्हारे अलवा, मेरा और कोई नहीं है और आपके बिना, मैं भी कुछ नहीं हूँ अब यह नाटक बन कीजिए, मैं आ गया हूँ न, इसकी क्या जरूरत है? बिलकुल नहीं, नहीं प्यूंगा ठीक है, तो आप सो जाएंगे, चलिए बिलकुल नहीं हाइवे और एपोर्ट के टेंडर के लिए खबर विजवाई है इन दोनों प्रजेक्ट्स में से एअरपोर्ट का प्रजेक्ट बहता रहा सा नो, नो, I think highway is a better project क्योंकि उसमें हमें experience भी है यह हमारे लिए एक नया challenge होगा अगर हमें airport प्रजेक्ट मिलता है, तो हमारी company profile से इसको फाइदा होगा पर highway में ज्यादा profit है You don't know the profit in airport हाँ बिलकुल, I support for airport, sir I do, sir Even I Highway वाला प्रजेक्ट बहतर है, sir Me too Me too Sir Decision is yours Please take a call Good morning, sir Good morning Thank you हम यह discuss कर रहे हैं कि Highway project बहतर है या airport आपका क्या कहना है, sir Damn Yes, sir What? Damn, क्यों? Sir, वो करनाटक में केसार है, तुगा भद्रा है और एक है, हाँ, लिंगन मक्की हाल मटी, हारंगी, हेमावती, कोदसली वानी विलास सागर, शांती सागर, बसव सागर, रिनुका सागर हरिद्रा, राजा लक्षमन गोड़ा, कनवा, कद्रा, भद्रा, सुपह टोटल, वहां सत्रा मेजर डैम्स है पर हमारी कंपनी ये डैम बनाएं, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि हम गवर्मेंट को एक प्रपोजल भेज़ें But why? Life saviour Life saviour? For whom? Farmers Farmers? Why? जब ही हम बड़े-बड़े इंवेंटर्स की बात करते हैं तो हवाई जहाँ साटलाइट और बिजली इंवेंट करने वालों की बात होती है लेकिन मेरा मानना है सबसे बड़ा इंवेंशन और उसे इंवेंट करने वाला किसान और उसकी फसल है The farmer is the first scientist अगर इंसान का पेट ही नहीं भरा होगा तो invention कैसे करेगा पर हमारी कंपनी को इस प्रोजेक्ट से कोई फाइदा नहीं होगा हाँ मैं समझता हूँ हम बिजनेस कर रहे हैं और पैसा कमाना हमारा मकसद है पर हम हर बिजनेस से सिर्फ पैसा कमाने के बारे में नहीं सोच सकते हर इनसान जो खाना कहा रहा है वो उन किसानों का कर्जदार है अगर किसान ने खेती करना छोड़ दिया तो हम लोग जिन्दा नहीं बचेंगे अगर आजकल हम देखें तो किसान का हल म्यूजियम में नज़र आता है लेकिन जो डैम हम बनाएंगे वो हर उस किसान के जिन्दगी में एक बदलाव लाएगा जो साल में एक बार फसल उगाने के लिए अपनी पूरी जान लगा कर मेहनत करता है इससे उनके खेतों को पूरे साल तक भर पूर पानी मिलेगा अगर पानी है तो फसल है फसल है तो किसान भी है और अगर किसान है तो देश है मेरे पास इससे रिलेटिट सारे डॉकिमन्स रेडी है हेलो जिस जमीन पर हम मलेशन कंपनी के साथ मिलकर केमिकल फैक्टरी बनाना चाहते थी सरकार ने वहाँ डैम बनाने की परमिशन दे दिया अगर उसे रोकने के लिए मैं अपनी पावर का इस्तेमाल करूंगा मीडिया वाले हंगा मंगड़ा कर देंगी तो ये मामला तुम ही समझालो ठीक है वह भी वह दा प्रजेक्ट पुरा हो जाने के बाद ही हम सब ये रहा मेरा विजिटिंग कार्ड एसी रूम में आराम से बैटकर सडके और बिल्लिंग्स बनाने की बज़ा आए जिस जगे पर हम केमिकल फैक्टरी बनाना चाहते थे तुम उस जगे पर किसानों की हालत सुधारने के लिए डैम बनाना चाहते हो मेरे अंदर जरा भी शराफत और सेंशीलता नहीं है अगर तुम मुझसे भीड़े तो तुम्हें मार पीट के हास्पिटल पहुंचाने की बारे में नहीं सोचूंगा सीधा तुम्हें यमलोग पहुंचा दूंगा थोड़ा बहुत दर लगा की नहीं लगा टेक केर कौन है बे तो जिसे तुने कार्ड दिया उनका विजिटिंग कार्ड हूँ तुम्हें बहुत भारकश एगर झाल जब कोई किसी राज दर्बार में आकर राजा को धमका कर चला जाए और राजा उसे इस बात की सजा ना दे तो समझ जाना चाहिए कि राजा के राज्य की रक्षा करने के लिए उस राजा का एक यू राज भी हो सकता है तेरा बाप कोई हीरो है क्या हर बेटे के लिए उसका पिता उसका हीरो होता है और हर बेटा अपने पिता के लिए हीरो होता है मुझे तेरी आखों में डर नजर आ रहा है अगर मेरी बात नहीं मानी तो बहुत मारूंगी मा मैं ये नहीं करूंगी मैं तेरे पापा की तरह तेरी हर बात नहीं मानने वाली तुझे बैंगलूरू में ही रहना होगा और होस्टल में रहकर पढ़ाई करनी होगी पापा लक्ष्मी क्या कराबी है जुके में बताईए ये बच्ची भी तो पिछले दो सालों से अपने माता पिता से दूर होसल में रह रही है न और सुन अगर तो बिना वज़े यहाँ वहाँ शहर में घुमी न तो तेरी टाउंगे तोड़ दूगी लक्षमी जब तक इसका मन यहाँ नहीं लग जाता तब तक हम कुछ दिन पैंगलोरों में ही रह ले आप जाएए यहाँ से आपकी वज़े से यह इतने भी गड़ गई है ऐसी बात नहीं है मा जी मा पापा प्लीज मुझे अपने साथ ले चलिए ॉहा है ॉहा हाँ आपकी अभरी हलू हलू श्ष्ष्थ Who is that? अआप ॉ क्या हो मा तुझे मेरा इशेर में बिल्कुल मन नहीं लग रहा ना ही कॉलेज में और ना ही हॉस्टिल में मैं घर वापस जाना चाहती हूं शुरू-शुरू में सब को ऐसा लगता है पर धीरे-धीरे आदत हो जाती है चल चल के सोते हैं तुम जाओ मैं आती हूं कि अधार यह क्या सोच रहे हो बेटा कुछ नहीं पापा बस वो डायम प्रोशेक के बारे में सोच रहा था इतना मत सोचा करो बेटा इंज्वाइव लाइफ इस पार्टी टाइम मैं पापा मैंने लाइफ में पार्टी वाटी बहुत कर ली आपको नहीं लगता कि आप थोड तुम तो शादी में गए थे ना अरे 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 को रोको सुनो तो सही वहाँ कोई लड़की वर्टी भी बीज़ी नहीं पापा सही टाइम पर पता दूँगा टाइम हाँ मैंने अपनी पूरी जिंदगी बस काम करने में निकाल दी और इस पीच तुम सारे बच्चे कब बड़े होगे मुझे पता भी नहीं चला इस बात का मुझे कोई दुख नहीं क्योंकि मुझे अच्छी तरह पता था कि जो मैं न जी पाया वो जिंदगी मेरा बेटा जरूर जीएगा अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि तुमने अपनी जिंदगी जी लिए हर किसी की जिंदगी में अपनी खुशिया होती है और अपने कम भी होते हैं लेकिन बेटा मैंने जिंदगी की जो खुशिया मिस की चाहूंगा उन्हें तुम जीओ पापा हर पिता अपने ब वेस्ट फादर, यो दर वोल्ड से बेस्ट सर्व क्यों बे, शादी हो गई तो, दोस्त को भूल गया है, बहुत मज़े कर रहा है काई के मज़े, तुझे क्या मता मेरी हारन कैसे है भाईया ठीक हूँ भाबी, थांक यू, वैसे आप कैसे है ठीक हो, जी रही हूँ इनकी क्रिपासे क्रिपासे, कितनी छूटी है यह या सुनना, मुझे तेरी एक हेल्प चाहिए थी तुबोलना क्या चाहिए, मैं अपनी जान दे दूँगा तेरे लिए जान नहीं चाहिए, बस गीता का नाबर चाहिए इन सॉरी यह लो, अभी तो तू मेरे लिए जान देने वाला था ना तू मेरे बीवी को जानता नहीं है, वो दिख्ती बंदी है लेकिन अंदर से एकदम बंदा है क्या? मतलब मैं उसके स्वभाव की बात कर रहा था बहुत बड़ी गुंडी है वो यह मत भूल की तू मर्द है यार मर्द? अबे जब से शादी हुई है तब से मैं भूली गया हूँ कि मैं मर्द हूँ अबे क्या बोल रहा है? Come on, be a man भारी आवाज में उसके ओपर चिला काँ आप जाएगी वो? सच्ची? हाँ, आजमा के देख कुशिश करता हूँ हे सुनो क्या है? नहीं कुछ नहीं चलट, जा यहाँ से तुझे यहाँ पर किस ने बुला है? हे नैना हाँ, बोलो मुझे गीता का नमबर दो किस लिए? उसकी कॉलर रुटून मुझे चेक करनी है तुमें इससे क्या? तुम बस नमबर दो ठीक है, तो अंदर आखा ले लो अरे भाई, काप रही यह लगता है अगर मुझे पहले पता होता न तो पहले सी भारी आवाज में बात करता हूँ से यह होई ना बात यह बेटा तो गया आज काम से तोई, गिमी हर नमबर तुम्हें शादी में मेरे साथ रोमांस करना चाहिए था पर तुम दूसी लड़कियों के साथ फ्लर्ट कर रहे थे फ्लर्ट? वो क्या होता है बेबी? अच्छा, चूटे मकार कहीं के उसका नमबर चाहिए, दू नमबर नमबर में अपने लिए नहीं भई के लिए महाँ आहा अच्छा, भाईया आहा कहीए भावी आपने इंसे नमबर मंगा क्या नहीं तो अरे ब्रो कोहों चले अललललल अललल Baltimore नमबर मिला क्या? मिला तो दे न इसने मुझे कई दिनों तक पीटा तेरी वज़े से आज भी पीटा गया भाड में जा तू अबे वहां मचा वहां तेरी बीवी है यहां मिल सकता समझा क्या करूं मैं यहां तो मेरा बिल्कुल मन नहीं लग रहा आर्या को कॉल करूं क्या हां लगा की देखते हूं इस सुनाब है क्या है उसका नंबर देना प्रीज नहीं मैंने प्रीज यार अलो कॉन है तुदू ए अरी देना यहार चॉड़ना मैं नहीं दे सकता प्रीज यहार तुदू किया अचारू वो कॉन है ए लीना तुमारा ही नंबर है न तुम्हें ने फोन किया है क्या हूं मैं ही हूं आज तुम्हें मेरी याग कैसे आ गई है वो मुझे तुम्हारी चोटी सी हेल्प चाहिए थी त हाँ ओके मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूं दो गंटे रुको मैं फ्लाइट पकड़कर आता हूं ने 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 ऐसा मत करना मतलग मैं बेंगलूरू में हूं बेंगलूरू में हाई गीता वाट अ सप्राइज मैंने तो सोचा ही नहीं था तुम मुझे फोन करोगी बाइक हां बाइक तुम्हारे पास कार नहीं है कार चाहिए तुम कहीं जाना चाहती हो क्या तुम बाइक पर चलते हैं ना करार या यह तो बात ही नहीं कर रही है यार अच्छा कॉलेज में सब ठीक तो है ना किसी रिष्टेदार के घर पे रुकी हो क्या अच्छा तो पीजी में रुकी हुई हो ओ मतलब हॉस्टेल में रुकी हुई हो अरे तुम भी कुछ बोलो ना मैं अकेला ही कबसे बगबग किये जा रहू लोग सोचेंगे मैं टपोरी हूँ टपोरी मतलब चलो शुकर है कि मुझ तो खोला सवाल पूछने के लिए इस है टपोरी मतलब मैं हूँ अच्छा हुँ सुनो हम दोनों आटो में चल सकते हैं हुँ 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 हाँ हुँ मैंने लोगों को पीछे बैठ कर बहुत कुछ करते हुए देखा है पर तुम दोनों तो एकदम चुप चाप बैठे हो शायद गाना अच्छा नहीं लग रहा है कमान एंजाय दे मिल्जिक यह हो हा तेरा है होना तुझको अपना है माना वा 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 बैया जी क्या गाना चला है सुपर आई लव यू थैंक्यू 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 मैं ऐसे गाने आप जैसे आशिकों के लिए ही लगाता हूँ ऑटो, उटो, मैंने कहा ऑटो, रोक, रोक आटो.. रोक ता है या, आशी किसे वोड़ा कृएं आशी से लग हैं.. क्यूं? हम तुझे भाई भाहिन जैसे नहीं लग रहें? पुदा आया, आशी बला.. क्या बाट कर रही है मैडम? इसमें गुस्सा वाली क्या बात है.. गुस्सा है इस पर गुस्सा भी ना करूँ तो इस वाता में बैटा ही नहीं चाहिए चल बाद ए ए गीता आप जाओ या रुको ना कल सुबह दस बजे होपसिल के बाहर आ जाना लगता है लड़कियों को टाइम पर आना आता ही नहीं है मुझे तो दस बजे आने को कहा और खुद अभी तक गायब है मेरे साथ खेल रहा है तू रोक एक मिनट अब मैं समझ गया तू पक्का चीटियों की रानी ही होगी तभी लड़के से इतना दूर भाग रही है अगर मेरा गैस सही है तो तुम्हारा नाम गीता ही होगा बाई चलो अच्छा है तुम हज़ भी सकती हो अब चले हेलो मैडम ये आटो और बस का चक्कर रोज रोज नहीं चलेगा और इस बाई को मीलो खीच-खीच कर मैं अपनी टांगे नहीं तुड़वा सकता प्लीज बैट जाओ अग्सिदेंट भी हो जाए मैं ब्रेक नहीं लगाऊंगा अगर मुझे ब्रेक लगाना पड़े तो मैं पहले ही बता दूँगा इतना तो भरोसा करो यार फ्रेंड यार फ्रेंड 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 तुम तो ऐसे डरी हैं जैसे बच्चे पहली बार जूले पर बैठने से डरते हैं लोग देखेंगे तो सोचें कि मैं तुम्हें किड्नाप कर रहा हूं देखो मैं तुम्हें एक इंच भी टच नहीं करूंगा प्लीज आराम से बैठ जाओ अरे यार पहले तो उसने भाव ही नहीं दिया फिर उसने कहा फ्रेंड बाद में बनेगी गल्फरेंड और आखिर में बनेगी वाइफ फिर होगी जंड लाइफ यार तो कुछ भी बखवास करते हैं अगर मान लोग खाते हुए मूं में बाल आ गया तो हमने पूछ लिया कि कै अगर उन्होंने हमारे कपड़ों पर बाल देख लिया ना तो कोई बारिश नहीं को रोशन करती हैं तुने वो गाना नहीं सुना क्या लड़किया घर का असलीची राज स्टॉप कितनी देर से बहुत टाइम हो गया तुससे अच्छा तो दोस्त हो यहीं नहीं सकता थैंक्ची थैंक्ट चलता हूं ख्याल रखना थैंक्यू बाए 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 बेस्ट अब लग आते रहे ना बेबी बोलो बेबी सुनो देखो तो आसमान कितना अच्छा लग रहा है अच हम किसानों के लिए हमारे खेत ही हमारी जिंदगी है जो डैम आप यहां बनवा रहे हैं उससे हमारे जिन्दगी फिरसे रोशन हो जाएगी आप हमारी जिन्दगी में बगवान मन कराए हमा के ऐसान मन हैं ये आप कैसी बाते कर रही हैं ये तो मेरा फर्ज है आपकी तरक्की होगी तो मुझे खुशी होगी मैंने डिसाइड किया है ये पूरा डैम प्रोजेक्ट मेरा बेटा रखू देखेगा और मिनिस्टर बार बार फोन किये जा रहा है बहुत बार फोन कर चुका है भाई आदे बार बात कर ले नहीं तो गरबर हो जाएगी और उसको मैं जवाब क्या दू कि हम उससे पिट कर आए हैं एक एक को देख लेंगे भाई जिनकी वज़े से ये हालत भी है उस डैम प्रोजेक्ट को तो मैं किसी भी तरह रोक कर रहूँगा अब तक तो ये काम उस मिनिस्टर का काम था लेकिन आज से मेरा काम है तू प्लैन बना जल्दे ऐसे अचानक कैसे आना हुआ? आने से पहले फोन भी नहीं किया बस बेटी से मिलने कमन हुआ तो आ गया कुछ खास नहीं आप एक बार चरके फैक्टरी देख लेते तो अच्छा होता तुम हो ना फैक्टरी समालने के लिए? जीवा, मंदर ले चलो ठीक है साब, पर मंदर क्यो? गीता को फोन किया था, वो वही है मैं उसे ज़रा सर्प्राइज देना चाहता हूँ साब जी, कौन से मंदर जाना है? अरे जो रास्ते में है अरे ये तुने क्या किया जीवा? साब जी, सॉरी साब जी हे, क्या किया तुने? दिखता नहीं, गाड़ी ठोक दी तेरा क्या मतला मैं अंदा हूँ अब ये तेरा गर नहीं साड़क है, देखते ने चला सकता हूँ जीवा, क्या करो? अब दिखता नहीं है क्या, मैं जारी ठोक दी तुने है अरे ऐसे नहीं होता है तमाशन मतलो, अंदरो अबने करे गर भाव अगरे बंस जार नहीं होता है करेंगे जारा करेंगे उती, क्या है क्या ञा़ी गला situ अबर नहीं होता है झाल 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 ईप्रभू करपा करो गीटा ये जब क्या है एक मिनिट ये त्योहार है मेला लगा है बहुत अच्ये आर्या एक फोटो लो ना शुरू करो हाँ हाँ बस ओके यह प्रभू हे प्रभू हे प्रभू हाथ अटाओ तुम्हें पता है ना मुझे यह सब लिकुल पता नहीं फिर भी क्या सॉरी फोन दो मुझे फोटोस डिलीट करो मुझे तो अपना फोन देवे हो या नहीं फोन दो मुझे पास मता ना पिछाटो फोटोस डिलीट कर दे तू तुम्हारे फोन में यह सब फोटोस कैसे आई कब खीची तुम्हारे फोल में मेरी फोटोस क्यों है ऐसे खीची दिलीट बस वैसे ही तुम्हें मेरी फोटोस रखी है तो क्या तुम उझसे प्यार करने लगे हो अरे रे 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 तुम्हें दोस्ती बोल कर मेरे साथ धोगा किया है चीटा, चीटा, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, दोस्ती-दोस्ती कहें कर मेरे साथ दूकर क्यों कि रहा हूँ मुझे तुम से ऐसी उमिद फिल्फ लेहीं थी चुओ मत मुझे, जाओ रहा हूँ चाँ इनल इनल झाल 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 गीता गीता तुम घबराओ मत इस दर्की को कुछ नहीं होगा इसकी फिक्रे तुम मत करो तुम जाओ जाकर उन राक्षसे को खतम करो झाल तुम तुम एल्ष्ट जाकर इसा होगा जाँ ढवाद लुम लुम मत करो जाँ तुम एल्ष्ट जातः तुम लुम एल्ष्ट कर दो कर दो अजय है और झाल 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 किर सक्टाइब! झाल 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 झा यह उस दिन रावन जिन्दा बजग गया तुर आज तूने सीता को राम के सामने चुआ है। बड़ रुक जाओ। दो के बास तो हो ही तुम और अब क्या किसी के हत्यारे भी बन जाओगे। यह खुआ हुआ है। फों तो थाले। ढवाँ प्याँ ठीक है। हाई पापा क्या बात है पापा आज आप थोड़े डिस्टर्ब लग रहे है ऐसा कुछ नहीं पेटा पापा क्या बात है एस यूजवल आई यूशॉर बस काम की वज़े से वक्त आने पर तुम्हें सब कुछ बता दूँगा अच्छा राम मुझे बता रहा था कि तुमने दो दिनों से कुछ भी निखाया है ऐसे क्या बात होगी बता तो बेटा कुछ नहीं पापा बस थोड़े सी ओफिस के टेंशन है आर यूशॉर यह भगवान हमें रोज खाना तो देता है पर बीवी ये फैसला करती है कि बिरियानी खानी हैंगी घास फूस इसलिए कभी भी बीवी को नाराज मत करना वाँ सूपब डायलोग्स अगर इस किताब को पढ़ने के बाद मैं अपनी बीवी को कंट्रोल कर पाया ना तो मैं तुम्हें शेर की खाल वाला कोट तोहफे में दे दूँगा अपनी नाराज बीवी को मनाना कैसे है यह मेरे काम की चीज है अगर आप अच्छे से तयार होकर परफ्यूम्स लगाकर जाकर उसे गले लगाकर किस करोगे तो उसका गुस्सा चूम मनतर हो जाएगा अरे वाँ वाँ क्या एडिया है अरे सुनो क्या है साब माल किन का है अरे वो तो दो साल पहले ही मर गई न साब अच्छा सेलरी मिल गई इसलिए तुम्हें मजाग सूझ रहे किया मैं अपनी बीबी की बारे में पूछ रहा हूँ वो तो दो घंटे से घर में ही नहीं है ना कहा गई है मजाग करना जड़ा बन करो नहीं तो एक मिनिट मैं घर से भार निकाल दूँगा है हस क्यों रही हो मैं तो पहले से इच बार हूँ न साब पंच लंच टाइम पर आना बताता हूँ तुझे बेबी आज मैं तुम्हें एक प्यारा सा बेबी दूँगा बेबी बेबी पाफ्यूम कैसा लगा अच्छे खुश्भू है ना इसकी तुम यहां हो तो फिर यह कौन है मुझे पता था कि तुम ही हो पता था उसके बाद भी गले लगाया मेरा वो मतलब नहीं था शादी में फेरे मेरे साथ लिये तुमने और मेरे गैर मचुदकी में यहां रोमांच करते फिरते हो मैं भी चिल बेबी मैं तो एकदम तरो ताजा दो हजार रुपे का नोट हूँ यह बैन हुए एक हजार के नोट को क्यो छूँँगा सही का न क्या बोलो चलो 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 आसे हैं कैसे तेरे लिए खाना लाई हूँ बेटा अरे माजी इन सब की क्या जरूरत थी तुम किसानों की भूग का कितना खयाल रखते हो हम सब के लिए कितनी मेहनत कर रहे हो तो हम तुमें खाना नहीं खिला सकते क्या बेटा तो सब को खिलाओ न लो बेटा लो गीता, मेरी बात मान ले, आर्या को पुन कर ले, कर ले न, गीता, आर्या, गीता, रोक्यों रही हो तुम, पापा कि इतना पे ठीक नहीं है, क्या हुआ? कर दो, जंद कर दो, आर्या कर दो, आर्या, गीता, गीता, ये ए, आरिया, आर्या, आर्या। अरे बस बस दोस्त यही रोग दो अर्या कहा जा रहे हो तुम मैं तो अपने घर जा रहा हूँ क्या तुम साथ नहीं होगे मैं आया तो शायद वो गलत सोच लेंगे तुम जाओ ना कुछ नहीं सोचेंगे वो तुम तुम मेरे दोस्त हो ना फिर से इसका दोस्ती का राख शुरू हो गया बोलो दोस्त हो दोस्त दोस्त सिर्फ दोस्त अच्छा चल निकल बेटा पापा यह सब कैसे हुआ कुछ खास नहीं बेटा बस बीपी लो होने की वज़े से बेहोश हो गया था बेबी डोन फ्राइ क्राइ आई नो गीता तुम्हें किसने बताया कि तुम्हारे पापा बीमार है वो दादी मुझे लगा डॉर्टर का खिला-खिला फेस देखकर इसके पापा एकदम ठीक हो जाएंगे इसलिए मैंने फोन कर दिया था लुक एट हिम हाउ शाइनिंग अच्छा पर तुम्हाई कैसे दीदी क्या मुझ रही है क्या फरक पड़ता है कि वो कैसे आई हो बस आ तो गई है न पापा आपने का था न लो भी भी हुआ है ये कैसे हुआ पिछले कुछ दिनों से जीजाजी बहुत परेशान है जब से बैंगलूरू से आये हैं तब से कुछ ठीक नहीं लग रहे क्या हुआ पापा बताईए मुझे दरसल बेटा अउता डरने की बात नहीं है भाई साथ थोड़ा ठक गए है कुछ दिन आराम करेंगे तो ठीक हो जाएंगे अरे तुम लोगों ने यहां भीड क्यों लगा रखिये क्यों खड़े हो यहाँ पर जाओ जाकर अपना अपना काम करो ना जाओ तु चिंता मत कर बेटा तु जा बेटा जाके आराम कर करो करो कर लोड़े करो एई ममे, ब्रो, पता है तुशे ये सब ब्रो, तो ये भी नहीं पुछेगा कि ये सब कैसे हुआ पत्नी हाइवे पर पती के साथ बाइट पे जा रही थी और किर गई बेचारी, कितनी चोट लगी होगी उसे अरे उसे कुछ हुआ होगा तो उसका पती उसे देख लेगा तुम मुझे देखना भाई मेरी आलग तो इस घर में खराब गाड़ी की तरह हो चुकी है तो अभी भी नहीं पूछेगा कि ये सब कैसे हुआ अगर मैंने पूछा तो तो अपनी इज़त बचाने के लिए जूट बोलेगा कि बातरूम में गर गया है ना? मैं तुझे सब सच बताऊंगा तुम बता मेरी बीवी ने मुझे मारा क्या बोल रहा या? तेरी बीवी में इतनी ताकत आई कहां से उसने अकेले नहीं मारा उसने तो सिर्फ मेरा थोबड़ा भी गाड़ा है अरे दिखा तो मेरी नौकरानी ने मारा मुझे एकने बुरे दिन आगे नौकरानी से पिट रहा है तु मैंने उसे अपनी बीवी समझ कर गल्दी से गले लगा लिया तू भी ना गले लगाने के बाद भी पता नहीं चला कि तेरी नौकरानी है या तेरी बीवी है लगा तो था पर मैंने सुचा शायएद मेरी बीवी सुधर गए है और उसने भी मुझे गले लगा लिया मैं तुझे अभी सबक सिखाता हूँ भाबी, मैंने जुनाएं कि आपकी नौकरानी बहुत सुन्दर है या अपना पती बना लीजे या आपकी नौकरानी मेरे किताब कहा गई कहा जा रही हो बेंगलूरू जा रही हूँ मैं और तुम्हारे पापा तुम्हारे ये लड़का ढून रहे है मैं उसी से शादी करूँगी जो लड़का पापा को पसंद आएगा वैसे एक बात कहूँ आपसे आप अपने लिए भी एक लड़का ढून लूँ बतमाश भी जाद में इसका रही है बाई पढ़ाई करने के बजाए तुम मुझे मंदिर में क्यों लिकर आई हो इतना भी नहीं पता तुम्हें एक्जाम में पास होने के लिए भगवान को तुम मनाना ही पड़ेगा ना हाँ अब एक और मंदिर है बस यह आखरी है चलाओ गीता क्या हुआ तुम ठग गई हो क्या है तुम रोकियो रही हो मुझ में ये सीडिया चड़ने की हिकमत तही है मैं फेलो जाओंगी मेरे प्राथ ना धूरी रह जाएगी मैं फेलो जाओंगी पूरे मन से भगवान को याद करो यह दिया बुझना नहीं चाहिए क्यों तुम प्रार्थना तो करो मैं बताता हूं हे प्रभू हे प्रभू दिया बुझने मत देना प्लीज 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 अरे यह नहीं बुजा सरस्वती देवी की पुजा करने से कलाम साइंटिस नहीं बना लक्ष्मी माता की पुजा करने से अंबानी अमीर नहीं बना मैं कुछ समझी नहीं मैंने हाथों से इसे ढखा है यह मेरी कोशिश है और यह दिया बिना बुझे जलता रहा यह मेरी कोशिश का एक फल है थोड़ी बहुत कोशिश तो करनी पड़ेगी न सब कुछ भगवान पर छोड़ देंगे तो वो बेचारा कितना कुछ करेगा हम बिना कोई कोशिश करें भगवान पर सब कुछ छोड़ दें तो क्या भगवान भी हमें वो चीज देगा देखो गीता तुम पढ़ो जितना आता है उतने में एक्जाम लिख दो फिर बाकी सब भगवान पर छोड़ दो मुझे होस्टिल जा रहा है लेकिन क्यों? जल्दी से होस्टिल ले चलो क्या हुआ गीता? मैंने कुछ गलत कह दिया क्या ओ हो क्या हुआ ऑप खे मिस्टर शंकर, कोर्ट ने नोटिस बेज आए, आपको अरेस्ट किया जाता है इतने भोले बनने का नाडख मत करो इस जगा पर केमिकल फैक्टरी बनाने के लिए तुमने इन किसानों की जमीन को हत्याने का प्लैन बनाया तुम्हारी ही कमपनी की साइन की हुई फाइल है मेरे पास जिसमें लिखा एक ये जगा पर केमिकल फैक्टरी बनेगी सेकी निचर? ये नकली है चान बोज कर ही तुमने गंदा माल इस्तेमाल किया डैम की दिवार को गिराना तुमारी चाल थी तुमने किसानों की जिंदगी बरबाद कर दी है सहब जी हमें लगा आप हमारे भगवान है आप हम सब की जिंदगी बचाने आए है इसलिए आप पर विश्वास करके ये सारी जबीन आपको दे दी एक बार भी हमने नहीं सोचा लेकिन आपने हमारे साथ धोखा किया है जेस मिट्टे के हमारे पुरवज उने पूझा की जो जमीन हमें अपनी चान से भी प्यारी आपने हमें पानी और हरी जमीन का सपना दिखाया आपने हमारे जिंदगी बरबाद की आप कभी सुखी नहीं रहोगे बरबाद हो जाओगे जैसे हम बरबाद हो रहे हैं तुम भी हो जाओगे तुम्हारा कभी बला नहीं होगा तुम्हार कभी बला नहीं हो जाओगे अवार्चो जो नहीं होगे हुआ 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 दो अजोजाओ उतलिया उतलिया! तंदली और उतलिया! कि गजैंझान झालिया! और दो पस्तंडckी तो खारी जतलिया! झालिया! लुशता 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 मरो हुआ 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 चल चल आगे चल सीदे चल चल क्या किया इसने है क्या किया तुन्हें सच बता ये कुछ नहीं बोलेंगे सर इन्होंने सापके साथ धोखा किया है दोखे बाज है ये इंसान मैं आपको बताता हूँ सच्चाई क्या है दरसल हुआ क्या है बोल क्या ये सच है बोल बता हुमें सच क्या है पैसो के लाज़च में मुस्से गवती हो गई मैंने पुलिस और उस वक्यों का साथ दिया मुझे माफ कर दीजिए अरे पापी अगर पैसे ही कमाने है न तो मेरे पापा का बिजनस बहुत बड़ा है सिर्फ किसानों की भलाई करने के लिए ताकि पूरे साल फसल उगाने में उन्हें पानी की कमी महसूस ना हो सिर्फ मेरे वादे को पूरा करने के लिए मुझसे एक भी सवाल किये बिना वो ये डाम बनाने के लिए तयार हो गए बिना प्रॉफिट की परवा किये उन्होंने अपना पैसा इसमें लगा है आप लोगों को बेघर होने से बचाने के लिए आपकी खोई हुई जमीन की भरपाई करने के लिए जिस इनसान ने अपनी जमीन भी आपके नाम कर दी वो महान इनसान मेरे पापा है और आप लोग इन्हें धोके बास कह रहे थे न ये आप लोगों के साथ कभी धोका नहीं करेंगे अरे ये तो आप के लिए अपनी जान भी दे देंगे चाहे इन्हें कितनी भी बेज़दी बरदाश्ट क्यों न करनी पड़े अपनी आखरी सास तक किसानों की भलाई के लिए काम करते रहेंगे अमीर होने के बावजूद मेहनत का मोल समझने वाले देवता जैसे इनसान मेरे पापा है एड़ोकेट को लकर्णी को फोन करो इन लेगल इशिस को वही एंडर करेंगे हमारे चैसी कंपनीज के लिए इस तरह की लीगल प्रॉब्लम्स फेस करना तो आम बात है सर्थ मेरा फोन दिसकनेक किया अभी बताती हूँ हम इस तरह का जैन प्रॉजेक्ट पहली पर बना रहे हैं पर हमने किसानों से उनकी जमीन लेगल ही खरी दी थी फिर समझ में नहीं आ रहा है कि उन्हें प्रॉब्लम क्या है मेरे ख्याल से इसके पीछे किसी मिनिस्टर का हख लगता है अभी हम राजनीति के बार में बात ना करें तो ही अच्छा है फिलाद हमारा ध्यान इस बात पर चाहिए है कि हम अपने इस काम को कर चाहिए यह प्रॉजेक्ट हमारी कमपनी के लिए बहुत प्रस्टीजिस है बहुत करते करते फोन कर दिया अभी बताती हूँ इस तरह का कोई डाम का प्रजेक्ट हम लोग पहली बार ही बना रहे हैं पर हमें ये प्रजेक्ट बहुत चल पूरा करना है बात पपा फोन उठालो सॉरी क्या बात है चिल्ला क्यों रहे हो तुम अच्छ ठीक है क्या बात है अरे हलो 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 मैं हूँ बेटा पापा अब आगर तुम इस वक्त बिजी हो तो मैं बाद में फोन करूँ बाद क्या है पापा कुछ खास नहीं बेटा बात यह है कि हम तुम्हारी शादी अपने एक खास रिष्टेदार से करना चाह रहे हैं मैंने तुमसे तुम्हारी राय पूछने के लिए फोन किया था कुछ बोल नहीं गई बेटा पापा शादी हाँ अगर तुम्हारी मर्जी हो तो ही पापा मुझे थूड़ा सोचने के लिए वक्त दीजिए मैं हमको फोन करती हूँ ठीक है बेटा अच्छी बात है उसे थूड़ा सोचने के लिए वक्त चाहिए मैं उससे बात कर लुगा ठीक है, भाई शाब अच्छी बात है विशू क्या बात है इत्नी गुसे में क्यों पूछ रहे हूओ अब क्या कहे दिया मैंने, इतना ही पुछना हो क्यों बुला है कुछ नहीं क्या कुछ नहीं मैं पापा के साथ एक जरूरी मीटिंग में था उसे छोड़ कर आ रहा हूँ मैं अच्छा, तो तुम्हारे पापा मुझसे जादा इंपोर्टन्ट हो गए ए क्या बखवास कर रही हो, तुम्हारे पापा इंपोर्टन्ट हो सकते है वैसे मेरे पापा मेरे लिए इंपोर्टन्ट है देखो, मेरे पापा के बार में कुछ मत बोलो तुम्हारे पापा अलग है, मेरे पापा अलग है पागलो जैसी बाते करती हो तुम मैं पागलों जैसी बाते कर रही हूँ, तुम मुझे पागल कह रहे हो ठीक है, भूल जा, मैं आ गया हूँ न, क्या बात है बोलो ऐसे ही ऐसे ही मतलब? ऐसे ही मतलब ऐसे ही तुमने मुझे बिना वज़े यहां बुलाया है क्या? अब बताओ न, बात क्या है? आपने पापा की पसंद को मैं ना कैसे कर दूँ तुम कौन होते हो मुझे यह बताने वाले कि मुझे क्या करना चाहिए? मैं कौन हूँ? जब तुम्हारा यहां कोई नहीं था, तब तुम्हारा जिसने साथ दिया था न, वो हूँ मैं अपने दिल से पूछ कर देखो, तुम्हें जहां कहीं जाना था, तुम्हारा ख्याल रखने जो आया था न, जिसकी मत मारी गई थी, वो हूँ मैं सही कह रहे हूँ, मैं कौन हूँ? हमारे बीच बस दोस्ती थी, और कुछ नहीं देखो गीता, तुम कोई बच्ची नहीं हो, मैं और तुम दोनों जानते हैं हमारे बीच क्या था? हम दोनों के बीच, क्या है बोलो, बताओ क्या है तो क्या, हम दोस्त नहीं हैं? लो फिर से शुरू हो गया दोस्ती का नाटक तुमने मुझे दोस्ती के नाम पे धोका दिया तुम दोके बाज हो, you are a cheater एई, insult करोगी मेरी, मजाब उड़ाओगे मेरा परिशान करना है मुझे मुझे पता है उस दिन जब बाइक पे मैंने तुम्हारे कंदे पर हाथ रखा था और एक्जाम हाल के बाहर सबके सामने तुम्हे गले लगाया था इसलिए तुम्हे ये बोल रहे हो ना ठीक कह रही हो ना मैं ठीक, मुझे ने पता था कि तुम्हारी सोच इतनी चोटी है बस छोटी सोच मेरी नहीं तुम्हारी है मेरे दिल में कुछ और और जुबान पे कुछ और ऐसा नहीं है मेरे दिल की बात तुम अब सुनो मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ I love you शौक लग या इतनी हैरान मत हो I love you बोलने के बस दस सेकंड बात मैं तुमसे ये कह रहा हूँ कि मुझे तुम बिलकुल पसंद नहीं हो Yes, yes, I hate you I hate you क्योंकि जानती हो तुम जैसी पागल लड़की के साथ रहा ना तो मैं भी पागल हो जाओंगा भगवान का शुकर है कि मैं बज गया जो तुमसे शादी करेगा ना जिन्दगी बरबाद हो जाएगी उसकी एए, क्या कहा? बरबाद? तुमारी तरह कोई एरा गेरा नहीं होगा बहुत खास होगा अचा, ठीक मेरे पापा मेरी शादी किसी राजकुमार से करेंगे देखते हैं कि तुम कितना खुश रह पाती हो उस राजकुमार से शादी करके जितनी खुशी तुम्हे राजकुमारी बना कर मैं देने वाला था उतना कोई और नहीं दे सकता तुम भी देख लोगी पापा हाँ बोलो बेटा मैं शादी के लिए तयार हूँ तुम तयार हूँ? पर तुमने तो सोचने के लिए वक्त महागा था मैं यह सोचने के बाद ही बोल रही हूँ पापा मैं शादी के लिए तयार हूँ बेठा तुने अच्छी तरह से सोच लिया है ना तू तयार है ना हाँ पापा मैं तयार हूँ अच्छी बात है मैं घर आ रही हूँ हाँ ठीक है गाड़ी भेज़ देता हूँ जोती गीता ने शाधी के लिए हाँ कर दी है तू गल्दी कर रही है गुस्से में लिया हूँ फैसला कभी ठीक नहीं होता तो बात यह पच्छताएगी आर्या से अच्छा लडगा तुछे जिंदगी में कभी नहीं मिलेगा देख मुझे पता है कि तू आर्या से प्यार करती है और जिससे तू प्यार करती है उससे दूर जाके तुझे कुछ भी हासल नहीं होगा गीता अपने इस एगो के चकर में ना तेरे दिल में चौ आर्या किरे प्यार है उसे मत मार प्लीज गीता मत जा यार गीता मैं अपने पापा की मर्जी से ही शाधी करूँगी उनकी खि गीता, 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 आजा बेटा, पापा, आजा बेटा, मैं ठाक कही हो, थोड़ी देर आराम कर लूँ, अच्छे बात है, जाओ, सहाब, हाँ क्या हो, आ, आर्या, वो क्यों है, जी सहाब, भाई सहाब, पापा, आर्या को एос हाँ, आर्या, एसालिए, भाई झारे, वोओ लूपए, हाँ, तक ट्रच सतना गेता,ा आर्या, पापा? पापा? आर्या को न आ हेढ़ सिपाव स्थारी, मैं या दोस्ते पापा? बिल्कुल नहीं उससे दोस्ती दोड़ दो क्यों पापा कुछ साल पहले हम दोनों बहुत ही पक्के दोस्त हुआ करते थे एक दूसरे में जान बसती थी बहुत अख्षे शंकर अभी तुमारी करियर की शुरुआत है और तुम्हें सरकार से इतना बड़ा प्रजेक्ट में दा कॉंग्रेटुलेशन्स मेरा तो एंग्रीनियर बन गया खा खा मिठाई खा मसब बैंगलोरू छोड़ कर वापस आजा मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है जो मेरा है वो तेरा ही तो है आजा हम साथ में खुशी-खुशी रहेंगे यार मेरे जिंदगी में और मेरे पढ़ाई में तुमने बहुत मदद की है लेकिन अब अगर में कुछ नहीं बन भाया तो मुझे लगेगा यह तुम्हारी बेज़ती है इसलिए मुझे लगता है कि मुझे कुछ दिनों के लिए बंगलूर में जाकर कोशिश करनी चाहिए बदमाश काम के लिए रुक रहा है या फिर कुछ और अरे या तो तु फिर से शुरूर हो गया देख रही न भावी देखो तुम दोनों भाई बहन को मैं भलक क्यों दूर करूंगा मेरा मेडिकल की पढ़ाई करना चाहती थी तो उसने तैयारी की मेरिट लिस्ट में उसका नाम भी आया मैंने उसे पढ़ने दिया गलत क्या किया मैं बच्पन में बीरा के बगएर कभी नहीं रहा क्योंकि तु बैंगलूरू में है इसलिए तुछ पर विश्वास करके ही मैंने उसे वहां बेजा है तु बिल्कुल फिकर मत कर उसकी जिम्यदारी मेरी है मेरा प्यार सच्चा है और मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ सच में मैंने ये फैसला मिल्कुल भी जल्दबाजी में नहीं किया मैं सोच समझ कर ही तुम्हें ये बात बता रही हूँ मैं कल ही इस बारे में नरी सिम्ह से बात कर लेता हूँ भाईया को भी कुछ मत बताना मेरे एक्साम सोचाने दो तुम्हें तो बताई है न उन्हें कितनी जल्दी गुसा आजाता है अगर वो नहीं माने तो मेरी बढ़ाई बंद करवा देंगी और मुझे सबरतस्ती घर वापस लेकर चली जाएंगे हूं चीक है कल मैं किसी जरूरी काम से हैद्राबाद जा रहा हूं वापस लोटने में कुछ दिन तो लग जाएंगे अपना ख्याल रखना देर गाईश मान भाव क्या हुआ आज के दिन भी इतने उदास है मीरा की बहुत यादा रही है मुझे उसके बिना हर तेवहार बिल्कुल फीका लगता है पढ़ाई करने बाहर गई है तो आप इतने परिशान है जब शादी करके चली जाएगी तो क्या हाल होगा आपका नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा क्या मतलब है आपका शादी नहीं करवाएंगे उसकी करूंगा ना बिल्कुल करूंगा पर उसके लिए अपने ही गाउं का अपने ही आसपास का कोई अच्छा सा लड़का ढूड़ूंगा ताकि मीरा शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में रहे कहां से ढूड़नेंगे ऐसा लड़का आप क्यों हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं है तनका पूरी चाही तो यह मंदरी से काम किया कर ये कौन सा तरीका है अपने माली को लूटता है क्या आओ विश्वा ये फर्वरी के अकाउंट्स की किताबे हैं आप ही देख लिए इनका मन तो आज भी मीरा के ही पास है परिवर आप देख तो लेती माली कि तुमने चेक कर लिया न विश्वा आँ चेक कर लिया तुम पर हमें पूरा भरोसा है जाओ जी साब मैं चलता हूँ जोती कौन है कौन पर मीरा हाँ बात करवा मीरा हाँ भया मैं ही हूँ कैसे हैं आप सब हम सब तो ठीक है पर तू तो हमें बिल्कुल भोली ही गई कितने महीनी हो गया तुझे देखे परसों मैं तुससे मिलने बैंगलोरू आ रहा हूँ मत आये भया पर क्यूँ फिल्हार मैं बैंगलोरू में नहीं हूँ तो फिर मैं बाहर क्याम्प में हूँ भया फिर तू हम सब से मिलने कब आएगी मीरा क्याम्प की वचे से एक चगे से दूसरी चगे जाना पड़ता है भया पक्का नहीं बता पाऊंगी कि कब आऊंगी इसके खत्म होने में तीन-चार महिने और लग जाएंगे क्या कहा तीन-चार महिने और हाँ भया एक बार खत्म हो जाए तो मैं सीधा आपके पास घर ही आ जाओंगी भया अच्छा ठीक है फोन करके हाल चल बताती रहना जी भया मेरा यजमान लड़के का नाम अभी है डॉक्टर आपके परिवार के लिए अतियुत्तम सही हो है क्या चल रहा है यहाँ देखिए न मीरा की और इस लड़के की कुंडली बिलकुल मिला मीरा की कुंडली मिलाने के लिए तुमसे किस ने गा डॉक्टर है वो किसने बताए इसने पंडी जी उठिए यहां से लड़का अच्छा है कुछ भी हो जाए मैं अपनी बहन की शादी बाहर के लड़के से हर्गिस देखिन करूगा वो डॉक्टर है चाहे कोई भी हो मुझे इमांदार और मेहंती लड़का इसी गाउं से चाहिए अब आपको इतना इमांदार लड़का कहां से मिलेगा मिल्कुल मिलेगा मैं उसे ढूट के खोपरी की कमाई की पैसे गिन लीजे न अभी नहीं विश्वा तुम जाओ अब बस करो इस घर के लिए तुमने बहुत काम कर लिया साब कोई गलती होगी तो माफ कर देना कल से काम पर मताना भगवान के लिए मुझे ऐसा मत बोलिये साब आप मुझे लात मार के बाहर निकाल दीजी मैं फिर भी इस घर को छोड़ूँगा नहीं साब मैं आपका नौकर बन के रहूँगा विश्वा ऐसा मत कहो आज से तुम इस घर के नौकर नहीं परिवार के सदस से हो मैं कुछ समझा नहीं तुम्हारी और मीरा की शादी हमने तैक कर दी है अलाज साब जी हाँ विश्वा मा विश्वा हमारे सामने पला बढ़ा है और हमारी मीरा के लिए इस से बेहतर लड़का नहीं मिलेगा गले लग जाओ भाई अच्छो होगा अगर आप शादी से पहले अगर एक बार मीरा से बात कर ले तो नहीं रे वो खलत होगा हो क्यों भाई जब नसीमा ने अपने पूरे परिवार के सामने ने आपको मीरा काफ़दी खोषित कर दिया तो परिशान ही गया है उसे पता भी नहीं चलेगा कि आप उससे मिले हो कि अर। क्या मतलब इस वक्तों हसल में नहीं तो का वही है का जा सकती है वह का गही होई जा के दिखाटों में कौन है हाँ हाँ यह क्या है एफ यह क्या है हाँ मेया विश्वा तुम यहाद लेजे यह सब क्या है यह बत मेरे बया को मत बादाए बताना विश्वा, प्लीज मत बताना बाइया, रजिस्ट्रेशन कल सुबा दस मजे, लेगि उसके बारे में तुमने जाब जी, जाब जी, विश्वा, क्या हुआ, बात क्या है? जाब जी, मीरा, हाँ, मीरा, शंकर, शंकर, भोदरो भाग है जाब जी, मीरा, मेरी बहन है, वो ऐसा कोई काम नहीं करेगी जिससे मेरा शरम से सर जुख जाए शंकर, मेरा जिगरी दोस्त है, वो मुझे तुखा नहीं देगा, कभी नहीं, इस परिवाद मेरे बहुत नहीं है आके आपको गलत लगता है अवैं जुख लोगई तो मेरी, मेरी और जीप कार देजिजिए अप, साlon जी, साब जी, मेरा, मेरा प्रेंचनोट है, साब मेरा आपको पता नहीं उसने शंकर से शादी कर ली है क्या सुन रहा हूं मैं सुन रहा हूं मैं अपने किये हुए वादे को पूरा नहीं कर सका मुझे माफ करते है विश्वा आप क्यों माफी मांग रहे हैं साब आपके तो कोई खालती नहीं है चाहिए जो कुछ भी हो जाए मैं आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाओंगा मैं अभी भी आप से कह रहा हूं मैं आपकी बेहन से शादी करूंगा यह तुम क्या कह रहे है विश्वा अगर आप हाँ कहें तो मैं आपकी बेहन जोती से शादी करने के लिए तैयार हूं का पक्रूंगा इसके टेया सचादोस्ट क्या हमारा परिवार एक दोखे बाज के साथ रिष्टा रखेगा अब इतक मैंने तेरी हर बात मानी है पर इस पार तुझे मेरी बात माननी होगी मेरी बात मान तूसे भूल जा गीता क्या तो आर्या से प्यार करती है अगर उससे प्यार करती है तो किसी और इंसान से शादी मत करना बेटा तुने अभी हा कह दिया पर सारी तयारिया हो जाने के बाद उन्हें शर्मिंदा करके चली मत जाना सब के सामने उनका सिर चुक चाएगा गीता बस मा बचपन से उन्होंने मेरे लिए प्यार का एक महल बनाया और उस महल की मुझे राजकुमारी बना कर रखा उदोस राजकुमारी के सामने नौकर बने रहे मैंने पूरी जिन्दगी जिस चीज़ पर हाथ रखा वो मुझे ला कर दी उन्होंने हमेशा अपनी बेटी की खुशी में ही अपनी खुशी ढूंडी जिसके बास प्यार करने वाला इतना अच्छा पिता हो उन्हें मैं दोगा कैसे दे सकती हूँ और वो भी अपने प्यार के लिए मा वो मेरे पापा ही है जोनोंने मुझे तब से प्यार किया जब मैं शाया ठीक से पापा बोलना भी नहीं जानती थी मैं ये जीने का कोई मतलब नहीं अगर मैंने अपने पापा की दिल को चोट पहुचाए मैंने पहले भी कहा था अब भी कह रहे हूँ मैं अपने पापा की पसंद के लड़के से ही शादी करूँगी उसके अलावा किसी से नहीं करूँगी मा दादी अब हमेशा मुझ से कहती थी न कि मेरा पती एक राजकुमार होगा में कुछ श्री राम की तरह है न वो सब जूट है कोई चन्म से ही राजकुमार या श्री राम नहीं बनता है दादी वो श्री राम है या नहीं इस बात का पता चलेगा कि वो अपनी बीवी को कैसे रखता है जिन्दगी में जरूरी नहीं हम जो चाहें वो हमें मिल जाए अपने प्यार करने वालों के लिए कुर्वानी देना ही सिंदगी है दैड चलो गीता को लेकर आते हूं आपको गीता के बार में कैसे पता चला आरिया इतने सालों तक मैंने तुमसे एक बात चुपा कर रखी लेकिन अब उसे बताने का वक्त आ गया अब अपक कर रहता है कि अगेटा कर देख देख रही है निए ज़िखने रही है जब इसने दो का दिया थाना आज उसे और उसके बेटे ने मिलकर किटनेप कर लिया है जब कहां पर है वो कहां है तू कहां निकल कहां पी औरे वो कहां पी और कर दो कहां बढर बच्ड़ कहां तो आप आप अजय कैंग लुझ से अड़ आप डू़ आप अऊंग पड़ आप पाँ लग्रपकर अबे का अप उनुर एलाई कर तर डंड़े अजय कर दूद कर दूई अजय कर दो अजय अजय प्यॉत हुआ हूं पर र dolab हूं थेखजर हुं हूं पर छ दो हूं पर मजट कर दो, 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 क क्या आप ठक गए आपको एक बात बता आपकी बेटी गीता को मैंने किटनाथ नहीं किया आप खुदी देख लीजे आप चौक क्यों गए उन्होंने ये फैसला किया और उन्होंने सच का पता चल गया आपको वो सच नहीं जानना जो किसी को नहीं पता इरा प्यार सच्चा है ये सच है कि मैं शंकर को बहुत चाँती हूं बही शंकर जी बहीं इनका नाम और आपका नाम इकी है शंकर अधा नाम डोक्टर शंकर बहीआ आपने माली को लूटने चला ये कौनसे तरीका है ये वर्वरी की आपने विश्वा हमें तुम्हारे उपर पूरा बरोसा है जाओ क्या कहा तीन चार महीने और जी भाईया ठीक है मीरा फोन करके हल चाल बताती रहना जी भाईया मीरा अब क्या करेंगे मुझे ये बच्चा चाहिए हलो हलो मीरा है क्या हाँ है एक मिनेट उसे बुलाती हूँ हलो बहिया क्या हुआ एकने दिनों तक तुमने मिझे फोन नहीं किया माया वो ऐसे ही वैसे ही सब ठीक तो है न जी भाईया कोई परिशानी हो तो माया आप आराम से काम खद्म करकिया यह यहां सब कुछ ठीक है ठीक है वह जरूर कुछ परिशानी में है और मुझसे छुपा रही है भाई ओप्रका पैसा कितना रखो मैं कुछ भी हो जाए मैं अपनी बहन की शादी बाहर वाले से नहीं करूगा तुबस देखता जा पर आपको एसे लड़का मैं बगल दूँगा बिलकुल मिलेगा मैं उसे ढूट के कि खोपरे की कमाई के पैसे हैं गिन लीजिए ना मेरी बहन मीरा की शादी तुमसे होगी साब गले लगा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई मुझे पहले नर्सीमा से बात करनी जहीं थी भाया पर अभी तुम चुपराओ मीरा तुम दोनों इसी वक्त मेरे साथ काउँ चल रहे हो भाई भावी दोजल में हाई ही नहीं देख तो आटा में कौन आया है विश्वा ये सब क्या है भगबान के लिए ये बात भाईया को मत बताना पर तेरे भाई ने तो तेरी शादी मेरे साथ तै की थी ना जी क्या बोल रहे हो तुम तुमारी शादी मुझ से होनी है हमारे घर के नौकर हो तुम मुझसे शादी करने का ख्याल तुमारे मन में आया भी कैसे मैं डॉक्टर शंकर से बहुत प्यार करती हूँ और उनसे मेरी शादी भी हो चुकी है Excuse me, रोकिये ब्लीज क्या हुआ शंकर? सर मीरा को अकेले लगेज बैक करने में परिशानी होगी मैं उसकी मदद कर देता हूँ सुरी शंकर, टेंशन में ये बात मैं भूल लिया था कोई बात नहीं सर, मैं चला जाओंगा मेरे रास्ते में चलाएगा, मैं उससे खत्म कर दूँगा मीरा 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 चलाओ अरे बाप्रे मीरा ये होस्टल की जाब यह भूल गई भाई होस्टल दरा वापज चलो हाराम से पाउ मीरा बाई बान बान जी झाओ पेशा बाई अ ळिया ने ली बाई पाई झाल, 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 झाल. वाई, खोई आ रहा है, छलो, भागते हैं, छलो. मेरा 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 यह सब क्या हुआ यह सब किस ने किया विश्वा बढ़िया मैं बच्छे को बचा ले ना भाया मैं बचा लोगा मेरा बचा लोगा डाक्टर जल्दी कर प्र प्रेस्द को मेरी सवरी मैं कर दूंगा मैं से वो वो मुझे भूर देंगे ना भात कर देगा वो क्योंने करेगा मां लीक्षद में कुछ नहींग लिए ना मैं असे माग भी माग लेना, मैं आज़ा सर सौरी हम शंकर को नहीं बचा पाए हमने बच्चे को बचाने के लिए उपरेशिन किया है सेवन मेंस, प्रिमेचुर्ड बेबी मीरा? हम हम वा, आइ पक्का मर गया होगा काफे भीर कथी हो गई है चलो यहां से चलते हैं एक्सिडन्ट के बाद आप सडक पर बेहोश मिले चार लोगों ने आपको हॉस्पिटल में एडमिट किया इस बात को तकरीबन चार हफते हो चुके हैं अब चार हफते से ट्रांस कुमा में थे चार लाइ ली को जचए कर देए अगर उस दिन मैंने नर्सिम्हा को सच बता दिया होता तो तो कभी अनाथ नहीं होता पर अगर अग मैंने उसे सच बताया तो उसकी बेहन विद्वा हो जाएगी ये सच किसी को पता नहीं चलना चाहिए ये सच कि बता सक बता हो जाएगी मेरे आसू उसे तुम्हारी आखों में अगर आसू आते हैं तो आज के बाद मैं कभी नहीं रूँगा तेरे चेहरे पर मुझे हमेशा हसी दिखने चाहिए आज के बाद मैं तेरे लिए ही जीओंगा बस मिन तेरे में अभर मुझे आस। तुम्हार कुए ही जीओतों है अबसे मा! अबसे मा! अगर कोई पास भी आ, तो मैं इसे मार दूगा! मेरी मेरी को कुछ बत करना! सारी गल्ती मेरी है! मेरी है! अबसे मेरी है! एच जंदर! आजा! पास एच आ tecnología! अबसे मेरी है! अजाए्गर के एपिर दुछ आए्गर को के इसाए्गर को आए्गर आए्गर को एपिर दूता! प्रग्जा शंकार मैं इसे मार दूगा तेरी वज़ा से मैंने अपनी पेहन को अपनी आँखों के सामने मरते हुए देखा यह तो उसे अपनी बेहन मांगता उसके पेट में पल रहे बच्चे को मारने की हिम्मत तुझे कैसे हुई जिसे अपने परिवार के साथ रहकर जिंदगी की हर खोशियां जीनी चाहिए थी उसे तुने अनात बना दिया वो अपने भाई से माफी मानना चाहती थी सिर्फ तेरी वज़ा से नहीं मान पाई बहुत दर्द सही उसने मैं असे कहना कि मुझे माफ कर दे क्लुक कि मुझे मुझे में अप और पर हो ऑशच जया जया हो जया है रहरों जया है जो गल्थी उस वक्त की अब वही गल्थी मैं दुबारा नहीं करना चाहता हूँ तुम्हारी बेटी मैं यहाँ आपकी बेटी को भगाने नहीं आया था बस आपको यह बताने आया था कि मेरे पापा धोके बास नहीं है एक सच्छे दोस्त है शंकर झा नहीं होके बताने भी है प्साअग करता है झाल, झाल, झाल.